सब चंगासी का दावा करने वाली Uttarakhand BJP में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है और BJP के अपने ही अब अपनी पार्टी से नाराज चल रहे हैं और पार्टी अपनों के ही निशाने पर आ गई है, जिससे राज्य में सरकार की स्थिति डगमगाई हुई है। आखिर क्या है मामला और क्यों पार्टी नेताओं में पनपा असंतोष और क्या हो सकता है इसका परिणाम, देखिए रिपोर्ट में।
डबल इंजन की सरकार वाले राज्य Uttarakhand में खलबली मची है और राज्य में BJP विधायकों और सांसदों में अपनी ही सरकार के खिलाफ असंतोष देखने को मिल रहा है। भारतीय जनता पार्टी का टिहरी सांसद माला राज्य लक्ष्मी शाह से पार्टी के नेता ही संपर्क नहीं कर पा रहे हैं, तो वहीं टिहरी से ही विधायक किशोर उपाध्याय ने आरोप लगाया है कि अधिकारी उनकी नहीं सुन रहे हैं। दरअसल BJP प्रदेश संगठन ने कल यानी रविवार को पीएम के मन की बात कार्यक्रम को सुनने के लिए हर विधानसभा और लोकसभा क्षेत्र में कार्यक्रम आयोजित किए थे, जिसकी जिम्मेदारी प्रदेश महामंत्री राजेंद्र सिंह बिष्ट को दी गई थी। उनकी तरफ से तैयार किए गए कार्यक्रम में सभी सांसदों और चिन्हित स्थान का जिक्र किया गया है, लेकिन टिहरी सांसद माला राज्य लक्ष्मी शाह के नाम के आगे लिखा गया है कि उनसे संपर्क नहीं हो पाया। इससे सांसद माला राज्य लक्ष्मी और प्रदेश संगठन के बीच तालमेल की असलियत खुलकर सामने आ गई है। अब ये पत्र सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इससे पहले भी टिहरी सांसद पर अपने संसदीय क्षेत्र की उपेक्षा के आरोप लगते रहे हैं। जहां एक तरफ BJP की उसके सांसदों पर पकड़ कमजोर हो रही है, तो वहीं दूसरी तरफ BJP विधायकों की उनके ही क्षेत्र में सुनवाई नहीं हो रही है, जिस पर टिहरी विधानसभा सीट से भाजपा के विधायक किशोर उपाध्याय ने नाराजगी भी जाहिर की है। उनका कहना है कि जब राज्य संपत्ति विभाग और सरकार को कोई आपत्ति नहीं है तो फिर प्रशासन आवास उपलब्ध क्यों नहीं करवा पा रहा है, ये चिंता का विषय है। उन्होंने कहा कि इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि प्रदेश में नौकरशाही किस कदर हावी है। दरअसल विधायक ने एक पहल करते हुए जनता के बीच में रहने के लिए टिहरी मुख्यालय में एक सरकारी आवास की मांग की, लेकिन प्रशासन ने अब तक विधायक को कोई आवास उपलब्ध नहीं करवाया है। अब इन मुद्दों ने Uttarakhand सरकार की पोल खोल दी है। db live ki report.